Hey friends, welcome back to Disha's Hub. चलिए दोस्तों, आज Disha's Hub में एक और न्यू रेसिपी लेकर आई हूँ। वो है दोस्तों KFC Style Paneer Finger, जो कि बच्चों को बहुत पसंद आने वाला है, बड़ों को बहुत पसंद आने वाला है। तो चलिए जल्द से शुरू करते हैं, जिसके लिए मैंने लिए है पचास ग्राम paneer. मैं पचास ग्राम paneer का ही बना रही हूँ। और उसके बाद सबसे पहले पचास ग्राम paneer को हमें एक बाउल में ग्रेट कर देना है। दो बड़े चम्मच मैंने उसमें ब्रेड क्रम्स डाला, दो चम्मच मैंने उसमें सिजॉन चटनी डाला। इस तरह से ब्रेड क्रम्स अगर आपके पास नहीं है उस समय कभी-कभी क्या होता है ना, इमरजेंसी में हमें अगर बनाना हो तो आप ब्रेड्स, ब्रेड्स भी ले सकते हो, बट ब्रेड, ब्रेड क्रम्स जो होते हैं ना उससे ज़्यादा क्रिस्पी बनता है, तो आप ब्रेड भी ले सकते हो उसकी जगह पे। अगर आपके पास ब्रेड क्रम्स अवेलेबल नहीं है तो उसमें आप चार स्लाइस ब्रेड का ले लेना, और अगर ब्रेड क्रम्स ले रहे हो तो आप दो चम्मच ब्रेड क्रम्स का ले लेना। उसके बाद हमें डालना है बारीक कटी हुई दो हरी मिर्च, एक प्याज बारीक कटा हुआ, थोड़ा सा अजवाइन डालना है हमें, नमक बहुत ही थोड़ा सा डालना है क्योंकि इसमें सिजॉन चटनी जो होती है उसमें ऑलरेडी नमक होता है। थोड़ा सा चाट मसाला इसमें डालना है, थोड़ा सा ऑरिगेनो डालना है आधा चम्मच, और एक छोटा चम्मच हमें इसमें डालना है रेड चिली फ्लेक्स। ये देखिए, जो आपके अगर आपके पास पिज़्ज़ा के साथ जो पैकेट्स आते हैं ना ऑरिगेनो के, अगर वो बचे हुए हैं तो वो आप एक पैकेट वो डाल दीजिए, उसका टेस्ट इसमें बहुत ही अच्छा लगता है, बच्चों को भी पसंद आएगा दोस्तों। तो इस तरह से ये सारी चीज़ें डालनी। ये देखिए चिली फ्लेक्स तो मैंने अंदाजे से डाला, बट आपको मैं बता दे रही हूँ एक छोटा चम्मच डाल देना बस, और कुछ नहीं। और ऐसे कुछ हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि कम डाला तो टेस्ट नहीं आएगा, भाई टेस्ट इसमें आने वाला ही है। तो जिस हिसाब से हम बना रहे हैं, paneer वगैरह हमने लिया है, तो ये जो सारी चीज़ें हैं बच्चों की फेवरेट होती हैं, और paneer में ऑलरेडी प्रोटीन भी होता है, तो बच्चों को ये देते रहिए खाने के लिए। paneer बच्चों के लिए बहुत ही अच्छा होता है। जैसे कि मैंने पहले भी बताया था कि सैंडविच वगैरह में भी paneer यूज़ करते रहिए, उसमें कैल्शियम प्रोटीन दोनों ही होता है, तो बच्चों को दीजिए। तो इस हिसाब से आप कभी टिफ़िन का, जैसे हम सोचते हैं कभी कभार बच्चों को देने के लिए, तो ये एक टिफ़िन का भी एक आइडिया है आपको। कभी-कभी मॉर्निंग में सोचना पड़ता है हमें, तो बस ये रख लीजिए, और paneer वगैरह और ब्रेड वगैरह। हाँ, इसके बाद मैंने इसमें दो चम्मच कॉर्नफ्लोर का भी डाला, क्योंकि कॉर्नफ्लोर डालने से हमारी जो बाइंडिंग होती है वो बहुत अच्छी होती है। दो चम्मच हमें कॉर्नफ्लोर डालना है। जितनी मैंने क्वांटिटी बताई है आपको, पचास ग्राम paneer, दो चम्मच ब्रेड क्रम्स, आपको क्वांटिटी वैसी ही लेनी है बिल्कुल दोस्तों। अगर आप डबल कर रहे हो, सौ ग्राम paneer ले रहे हो, तो आपको इसमें चार चम्मच कॉर्नफ्लोर का डालना पड़ेगा, चार चम्मच ब्रेड क्रम्स के डालने पड़ेंगे। वेजिटेबल आप चाहो तो सीजनल कैप्सिकम वगैरह भी डाल सकते हो, पर ये क्योंकि paneer finger है के एफ सी स्टाइल, तो मुझे लगता था, मुझे ऐसा लगता है कि paneer की महत्व कुछ इसमें ज़्यादा है, इम्पोर्टेंस, मतलब paneer का टेस्ट आना चाहिए, है ना।
तो paneer को इस तरह से हमें फिंगर का शेप दे देना है। देखिए इस तरह से सब जो भी इंग्रेडिएंट्स है उसको सबको मिक्स कर देना है अच्छे से। मिक्स करने के बाद वापस से हमें ब्रेड क्रम्स एक प्लेट में अलग से निकाल देना है, उससे थोड़ा सा कोटिंग कर लीजिएगा। कोटिंग करने के बाद सारे देखिए फिंगर्स जो है मैंने बना लिया फिंगर के शेप का। ये देखिए आप चाहो तो गोल भी शेप दे सकते हो, बट क्योंकि ये paneer finger है तो मैंने फिंगर का शेप दे दिया। इसके बाद क्या करना है, जो मेन पॉइंट है वो है हमें 15 से 20 मिनट तक इसे सेट होने के लिए फ्रिज में रखना है। अगर हम इसे 15 से 20 मिनट तक फ्रिज में रख दिए ना, इसके बाद ये जो सेट हो जाता है ना, इसके बाद ये तेल ज़्यादा नहीं लेता और अच्छा भी बनता है, क्रिस्पी बनता है। अब एक और इम्पॉर्टेंट पार्ट ये है कि आप चाहे तो इसे डीप फ्राई कर सकते हैं, चाहे तो आप इसे थोड़े से तेल में शैलो फ्राई भी कर सकते हैं। इसका टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। ज़्यादा क्रिस्प चाहिए, एकदम कड़क कड़क कुरकुरे जैसा, एकदम वो के एफ सी स्टाइल जो होता है ना, चिकन विंग्स जैसे होता है, तो नॉन वेज वाले तो ये, लेकिन जो वेज है उनके लिए मैं बता रही हूँ स्पेशली, वो paneer यूज़ करके उस तरह का टेस्ट ला सकते हैं। तो तेल एकदम हॉट होना चाहिए, तेल की आंच बहुत गर्म होनी चाहिए। एकदम जब गर्म हो जाएगा तो फिर उसे आप मीडियम कर देना। मीडियम में ये फिंगर्स आपको फ्राई करना है इस तरह जैसे मैं कर रही हूँ, और एकदम ब्राउन हो जाएगा। फिर अल्टी पल्टी कर देना, वो आपको पता ही चल जाएगा इस तरह से। ये देखिए गोल्डन ब्राउन जैसा जब कलर आ जाएगा तब हम इन फिंगर्स को बाहर निकाल देंगे। ये देखिए ये बहुत ही कुरकुरे और क्रिस्पी बनते हैं दोस्तों, बच्चों को तो बहुत यम्मी लगता है ये। इस तरह से हमारे सारे फिंगर्स हमें डालने हैं। और एक और बात है कि लोग क्या करते हैं, जल्दबाजी में एक साथ सोचते हैं सब डाल दें सब बन जाएगा, तो ऐसा नहीं करना है हमें। पाँच छः पाँच छः आप डालिए और उसके बाद जैसे आप अगर आपके दस पीस रेडी हुए तो पहले पाँच पीस डालकर आप निकालिए, फिर पाँच पीस आप डालकर निकालिए, आराम आराम से धीरे धीरे डालिए, बहुत यम्मी लगने वाला है। ये देखिए ये मैंने बना दिया फिंगर और ये सॉस के साथ डिप करके वाह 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 क्या बात है।
वाह!
तो इस तरह से मैंने सारे paneer paneer fingers जो हैं वो पहले एक प्लेट में निकाल दिया, जो भी है, मतलब पाँच पाँच करके मैंने फ्राई कर लिया। आठ से दस फिंगर्स मेरे फिफ्टी ग्राम में paneer में मेरे रेडी हो गए थे। जैसे मैंने क्वांटिटी बोला बिल्कुल वैसा ही आप क्वांटिटी यूज़ करेंगे तो आपका paneer finger बहुत यम्मी बनने वाला है। करण को मैंने टिफ़िन में आज यही दिया, करण के लिए स्पेशल मैंने बनाया था, तो आप भी अपने बच्चों को दीजिए, वो भी बहुत खुश होने वाले हैं। बच्चों के साथ साथ आप बड़ों को भी दीजिए, खुश रहिए। और अगर रेसिपी पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। चलिए अब लेना चाहूँगी आपसे विदा, फिर हम मिलेंगे कुछ नेक्स्ट ऐसे ऐसे इंटरेस्टिंग से रेसिपीज़ के साथ, अच्छे अच्छे व्लॉग्स के साथ, ओनली ऑन Disha's Hub पर। Till then love you all, bye bye, take care.